नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए saara akash का नौवां अध्याय। saara akash के समस्त पाठ भाग जो मैंने सारांश, क्वेश्चन आंसर, चरित्र चित्रण जो भी है, मैं आपको उसका लिंक आई बटन में दे दूंगी। और ISC hindi के अन्य पाठ जो हैं उनका भी लिंक I S, ISC hindi करके प्लेलिस्ट में सेव है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में दे दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये फुल novel है, तो इसका आज नौवां अध्याय पढ़ने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं saara akash। कोई रास्ता नहीं, कोई समस्या का कोई हल नहीं, बस घुटो घुटो और घुटो, खंभों से सिर टिकाए रोते रहो और अपने को दिन रात घुन की तरह खाते रहो। क्या कोई ऐसा तरीका नहीं है कि इस सबको एक ही झटके में समाप्त कर डाला जाए? मान लो मैं यूं ही नाक की सीध में चलता चला जाऊं, चलता चला जाऊं। उफ, मेरे दिमाग में क्या-क्या बातें आ रही हैं आज। कम से कम मुझे यह तो सोचना चाहिए कि अब मेरे साथ किसी और का भविष्य बांध दिया गया है। अब मैं अकेले नहीं कोई निर्णय ले सकता, कुछ ना कुछ तो होगा ही। अगर आखिर ऐसी जल्दी निराश होने की क्या बात है। मन ही मन डर भी लग रहा था कि इतनी देर से लौटने पर घर पर डांट पड़ेगी। देखिए इस बीच में वहां और क्या-क्या हो रहा है। बेमन से लौटने लगा। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज की बिल्डिंग पीछे छूटने लगी, कोलाहल धीमा पड़ने लगा। हुआ यूं कि दो दिन बाद मैंने डरते डरते भाभी से कहा, भाभी तुम्हारे पास कोई सादी सी धोती होगी? धोती का क्या करोगे? मैं जान गया कि भाभी समझ गई, लेकिन अनजान बनकर पूछ रही है। है तो प्रभा को दे दो, कोई देखे तो क्या कहे, देखने में तो उसे शर्म लगती है। मैंने जबरदस्ती आवाज को साध कर कहा। भाभी की आंखों में कुटिलता और बात को ताड़ लेने के संतोष की मुस्कुराहट चमक आई। मैंने उनकी मुस्कुराहट के जहर को देखकर अनदेखा कर दिया। वह बोली, मेरे पास तो कसम से लाला जी एक भी नहीं, विश्वास ना हो तो चल के मेरा संदूक देख लो। वे दोनों हाथों में बच्ची झुलाती रही। अम्मा के पास तो होगी एक आध, उनसे क्यों नहीं पूछ लेते। अम्मा के पास जाने की हिम्मत नहीं पड़ रही थी, इसलिए तो भाभी के पास आया था। अब जरा सा साहस बंधा, अपने को समझाया कि इसमें डरने की ऐसी बात भी क्या है। मैं बोलने लगा हूँ इस बात को जान तो वह गई है। इधर उधर चक्कर काटकर अम्मा के पास पहुंचा, पूछा, अम्मा तुम्हारे पास एक आध धोती तो नहीं है? उनकी ओर सीधे देखने का साहस नहीं पड़ रहा था। कैसी? प्रश्न के बाद ही पूछा, तूने अभी तो एक पतलून बनवाई थी। मुझे नहीं अम्मा, मैं प्रभा के लिए पूछ रहा हूँ, उसकी धोती एकदम फट गई है, उधर देखा तक नहीं जाता। ओ तो यूं क्यों नहीं कहता कि बहू के लिए चाहिए, घुमा फिरा के क्यों पूछ रहा है? प्रभा का नाम सुनते ही अम्मा का चेहरा जैसे बुझ गया। बुरा सा मुंह बनाकर तालियों का गुच्छा तकिए के नीचे से निकाला और उसे मेरे सामने फेंकती हुई बोली, ले, तेरे सामने घर पड़ा है, दिखे तो निकालना, मुझे तो दिखाई ना देता। धोती होती तो मैं अपने आप ना दे देती। आपके महीने पर रुपए बचे तो मंगा दूंगी, वैसे एक आध तो पास भी होगी ही। मैं चुप हो गया, क्या जवाब देता। चलते चलते मरियल से स्वर में कहा, उसकी शादी की ही एक आध बची हो तो दे दो, कोई देखे तो क्या कहे। इस बार अम्मा एकदम भड़क उठी, शादी का रखा है पत्थर, तू क्या कहीं चला गया था? कौन सा कारू का खजाना आया था शादी में? और कितने जन्म हो गए शादी को कि उसकी बात याद दिला रहा है? क्यों रे, तब की सब चीजें अभी तक रखी होंगी, मुन्नी को नहीं दिया कुछ जाते वक्त? यह गई थी तब इसे कुछ नहीं दिया। लगता था अम्मा का क्रोध अपने आप ही बढ़ता चला जा रहा है। वह जोर जोर से कहने लगी, तू अच्छा अपनी बहू वाले से बोलने लगा, अब तो जरा जरा सी बातों पर छाती पर चढ़ा कर आएगा। तू तू ही तो अनोखा बहू वाला नहीं है, दूसरी बहू नहीं है। यूं क्यों नहीं कहता सिखा पढ़ा के भेजा है? अरे मैं उसकी नस नस जानू, वह सीधी नहीं है, बड़ी घुटी रकम है। इतने दिनों स्कूल में और क्या किया है, यही अपना पराया तो सीखा है। अम्मा का भाषण निर्बाध चलता रहा। तभी बाबूजी ने आकर डांटते हुए कहा, क्या बात है, क्यों हल्ला मचा रही हो? कभी यह भी सोच लिया करो कि बाहर कोई आया गया या मिलने वाला ही बैठा हो, सुने तो क्या कहेगा। एक पल को इस घर में शांति नहीं, हमेशा वही। अम्मा ने उनकी बात सुने बिना उतने ही जोर से कहा, तुम्हारा लाडला बहू की तरफदारी लेकर आया है, शादी का हिसाब मांग रहा है, कहता है शादी में जो कपड़े आए हैं वे दे दो, बहू को इन कपड़ों में शर्म लगती है। पूछो इससे शादी में कौन सा कारू का खजाना आया था। बाबूजी ने जलती आंखों से मुझे देखा और एकारत से झिड़क कर बोले, कमाने धमाने को कौड़ी नहीं और बहू की तरफदारी को शेर, शर्म नहीं आती ऐसी बेहयाई पर? दूसरा भी तो भाई है, सो बेचारा मरा जा रहा है, यहाँ पढ़ा दिया लिखा दिया और अब दुनिया भर का फैशन करने को दे दो। यह तो नहीं कि कम से कम अपना खर्चा अलग कर ले, कुछ तो बोझा कम हो, आदमी कभी कभी अपने आप को सोच ले। और बिना बात पूरी किए वापस बैठक में चले गए। बाबूजी को नाराज देखकर या यह संतोष मानकर कि जो कुछ वह कहना चाहती थी और काफी जोरदार तरीके से कहा जा चुका, अम्मा एकदम चुप हो गई। पिटा हुआ समूह लिए मैं चुपचाप अपनी कोठरी में चला आया। मैं अम्मा के पास गया ही क्यों, भाभी जरूर पहले से जानती होंगी, इन्हें भी किसी दिन समझूंगा। खुद तो कुछ कहने की हिम्मत होती नहीं, इधर उधर भिड़ाती रहती हैं। तभी ना जाने कैसे समय निकालकर प्रभा आ गई। आते ही बोली, वहां जाकर यह सब कांड करने की तुम तुमसे किसने कहा था? मुझे धोती साड़ी किसी की जरूरत नहीं है, मेरे पास संदूक भरा रखा है, इसलिए नहीं पहनती कि अच्छी कीमती साड़ियों को यहाँ घर के कामों में क्यों खराब करूँ। क्या जरूरत थी सुबह ही सुबह वहां जाकर झगड़ा करने की? तुम कहीं कुछ करने लगो सब कुछ पहन लेने लगूंगी, कड़े से कड़ा जाड़ा जब इन कपड़ों में काट दिया तो अब क्यों मरी जा रही हूँ क्या? तुमसे नहीं देखा जाता तो अभी निकाल कर पहन लेती हूँ, मैंने तो कहीं जाने के लिए रख छोड़ी है। लेकिन देवता, मैं हाथ जोड़ती हूँ, तुम्हारे पाँव पड़ती हूँ, वहां जाकर यह सब झमेला मत करो। तुम तो कह सुनकर अलग हो जाओगे, मेरी जान में वे लोग बाद में नौच खाएंगे। मैंने परेशानी के स्वर में अधीरता से कहा, अच्छा प्रभा इस वक्त चली जाओ, मैं कुछ कह कहा दूंगा तो नाराज हो जाओगी। मैं क्या कभी नाराज हुई हूँ आज तक आपसे? तभी किसी ने नीचे से सारा दम लगाकर आवाज लगाई, अब कहाँ गायब हो गई बहू, दाल उफन उफन कर चूल्हे में जा रही है, इसे उतार कर ही खसम से बतियाने चली जाती।
प्रभा केले के पत्ते की तरह थर्रा उठी और नीचे भाग गई और मैं बैठा बैठा भुनता रहा। कमाओ कमाओ, कुआं खोदो, भाड़ झोंको, लेकिन कमा कमा कर लाओ। काश मुझे कहीं ऐसा कोई गड़ा खजाना मिल जाता जो इन सबकी नाक तक रुपया ठूंस देता, कहता लो चबाओ, और बचपन की भूली हुई कल्पना फिर सिर उठाने लगती। जैसे चलते चलते कहीं अचानक मेरा पाँव टकराया, ईंट पत्थर समझकर मैं पहले ही ध्यान नहीं देता, लेकिन बाद में अचानक याद आ जाने पर लौट कर देखता हूँ कि जमीन से बाहर निकला किसी ढक्कन का सिरा है, जो जरा सा पाँव से इधर उधर हटाता और पाता हूँ कि अरे यह तो पीतल से भरी भारी देग का ढकना है जिसमें गिनिया और सोनिया भरी सोने भरे पड़े हैं। अपनी वह तस्वीर मेरे सामने आ जाती और जब इधर उधर देखता हूँ उसे निकालने के लिए जूझ रहा हूँ या छिपकर बैठा हुआ बेचैनी से रात का इंतजार कर रहा हूँ। साथ ही अपनी इस कल्पना की असंभवता पर हंसी भी आती। पहली बार तो सड़क बनाने वालों ने जमीन को जाने कितना गहरा पहले ही खोद रखा होगा, और अगर यह भी माने कि जमीन में गड़ा हुआ धन स्थिर नहीं रहता, चलता रहता है, तो पुलिस वाले और बाहर वाले छोड़ेंगे? सारा तो वे ले ही उड़ेंगे। फिर अपनी इस बेवकूफ़ी और झुंझलाहट आती कि बैठा बैठा क्या बेकार की बातें सोच रहा हूँ। सवाल तो यह है कि इस समय आखिर करूँ क्या? मान लो झक मारकर बिना रिजल्ट की राह देखे कहीं नौकरी करने जाऊं भी तो कहाँ जाऊं? खैर जो भी हो, जैसा भी हो, आज किस्मत आजमानी ही है, यह चलेगा नहीं। कागजों में दबी मैट्रिक के सर्टिफिकेट को गोल मोल करके मैंने जेब में रखा और दबे पांव बाहर निकल आया। हस्ब मामूल अम्मा किसी काम को लेकर प्रभा के ऊपर बड़बड़ा रही थी और कुछ काम तो नहीं, पूजा करना और बड़बड़ाना, और मुझे निकलते देखकर पीछे से बोली, लो अब फिर निकल गए, खाना तो खा जाते, कब तक रखा रहेगा, कल ही भगोना भर दाल फिकी है, रोज रोटियां भंगिन को देनी पड़ती है। यह घर है या बटियार खाना, हर वक्त बस एक ही बात, कोई एक पल को शांति से नहीं बैठ सकता। खुद तो कोई यहाँ सोचता नहीं, और अगर कुछ कहने को कहो तो लड़ाई हो। प्रभा के लिए धोती मांग ली तो ऐसा क्या बुरा कह दिया। अभी आकर प्रभा मुझे डांट बता गई, मुझे बुरा नहीं लगा, लेकिन बाबूजी के शब्द भाले की तरह दिल को चीरते चले गए। और एक अम्मा है, रोटियां भंगिन को देनी पड़ती हैं, किसी को चैन से खाने दो तभी खाएगा ना। उस दिन किरण ने अपनी सास के प्रति अवज्ञा दिखाई थी तो मुझे बुरा लगा था, आज लगा उसने बिल्कुल ठीक किया। अब ये ही ऐसी दुर्गति करती हैं तो अपने आप मन में मैल आएगा। अम्मा के पास साड़ी धोतियां सब होंगी, लेकिन नहीं, वे तो उनकी प्यारी बहू के लिए है। उनका पति कमाता जो है, तभी सारे दिन बच्ची के लिए घूमना और राज करना। घर भर को एक नौकरानी मिल गई है, सो जानवरों की तरह सब काम लिए जाओ, ना उसके खाने की बात सोचो ना पीने की। जब मन ही से जब मन हो डांट फटकार लो, बेचारी निकम्मे पति की पत्नी जो है। सड़क पर तो आ गया, लेकिन खड़ा लेकिन खड़ा सोचता रहा, याद ही नहीं आया कि निकला कहाँ जाने के लिए था। हाँ, इतना ध्यान था, जहाँ जा रहा हूँ वहाँ कोई देख ना ले। बड़ी देर माथे की उंगली से ठोक ठोक कर याद करता रहा, यह क्या हो गया। गने गोबर गणेश को यह नहीं सूझता कि यही पाठ वह भी पढ़ा करता था।
और महान बनते बनते इस स्कूल में हेडमास्टर की लताड़ खाने आ मरा। ये ये लोग भूल जाते हैं कि वे बड़े आदमियों के बेटे थे, उन्हें खाने पीने की चिंता नहीं थी, अपने आप बड़े आदमी बनते और फिर उनके मुड़ने की जगह आ गई। माफ़ कीजिए अगर कोई गलत बात कह दी, कहकर चले गए। उनकी बातों पर आश्चर्य करने के साथ साथ मुझे यह भी लग रहा था कि कहीं देखा है नहीं, याद नहीं आ रहा था। नहीं, कोई बात नहीं, मैंने ऊपर से जवाब दिया। उनकी बात की सच्चाई दिल को चीरती चली गई। नहीं नहीं, मेरे लिए कोई भविष्य नहीं, कोई जगह नहीं। और गुस्से में आकर जेब से मैं तय किए रखे मैट्रिक के सर्टिफिकेट को खूब मरोड़ता मसलता रहा। जाने कब तक व्यर्थ ही भटकता रहा और यह बात निरंतर दिमाग में टकराती रही कि मुझे कुछ करना है, कुछ करना है, अपने लिए नहीं तो प्रभा के लिए। लेकिन घंटे पर पड़ती चोट की तरह यह बात भी घनघनाती रही कि कहीं कुछ नहीं, कोई अपना नहीं। दोपहर बाद जब घर पहुंचा तो डाकिए से कुछ लेकर अमर घर के भीतर जा रहा था। पूछा, किसकी चिट्ठी है अमर? अमर इस तरह चौका जैसे सिट पिटा गया, हकलाकर बोला, छोटी भाभी की है। लाओ मुझे दो। हाथ बढ़ाकर पत्र मैंने उसके हाथ में से ले लिया। मुहर देखी, प्रभा के घर की नहीं थी, साफ नहीं आई थी। गौर से देखने पर जोधपुर की लगती थी। आश्चर्य हुआ, जोधपुर से पत्र किसने डाला है? लेकिन खोलने की इच्छा जरा भी नहीं हुई। जानता हूँ मेरी ही जानकारी में प्रभा के ना जाने कितने पत्र खोले गए थे। अम्मा के रुख से भी और अमर के रुख से भी जान गया कि पत्र आज रात को भली प्रकार सेंसर करके यदि आवश्यकता समझी जाती तो कल दिया जाता। पत्र लेकर मैं भीतर आया। प्रभा एक कोने में बैठी बैठी आटा छान रही थी। मैं इस बात को देखते देखते ऊब चुका था कि जब देखो तब या तो वह रसोई के काम में लगी थी या रसोई संबंधी किसी काम में उलझी। आखिर कितना काम है चौके का कि चुकने को ही नहीं आता। इस समय तो ऐसा मन हुआ कि दोनों बाह पकड़कर उसे उठा दूं और कहूँ, चलो बहुत हुआ, बाकी काम कोई और कर लेगा। लेकिन वह कोई और कौन होगा। पपड़ाते होठ और सूखे गले से धीरे से जाकर कहा, यह तुम्हारा पत्र आया है प्रभा। कहाँ से? वह एकदम हुलस पड़ी। मेरे हाथ से खत लेकर कोना पकड़े हुए पता पड़ा और उमक कर बोली, जोधपुर से आया रमा का होगा, बहुत दिन में आया, मैंने भी उसे लिख रखा। लिफाफा नहीं था तो डालती कैसे? फिर सहसा मेरे चेहरे को देखा तो बात अधूरी छोड़ दी। तबीयत तो ठीक है ना? कि मेरी तबीयत को क्या हुआ? मैं चलते चलते बोला, पहले इसे पढ़ लो, आटा पीछे छान लेना। पत्र मेरी ओर बढ़ाते हुए बोली, ए सुनो, इसे जरा हमारे संदूक में रख दो, रात को पढ़ूंगी। लो यह ताली है। पल्ले से बंधी कमर में घुसी ताली को खींचती हुई बोली, अभी तो सारा काम करना है, खाना तो अभी बना ही नहीं। तभी उसे याद आया और इस तरह बोली, और क्यों आज जनाब ने ये खाना क्यों नहीं खाया? हम कब तक भूखे बैठे हैं? मैंने बहुत ही अधिक नम्र स्वर में कहा, भूख नहीं थी प्रभा, खा लिया था, बड़ा खा लिया था। उसने विद्रुप सा धीरे, जैसे तुमने खा लिया था मैं खूब जानती हूँ, कम से कम यह तो सोच लेना चाहिए, जरा से गुस्से में मारे हम तो नहीं खा रहे, लेकिन दूसरा आदमी तो भूखा बैठा होगा। तो तुमने भी अभी तक नहीं खाया? मैंने एकदम पूछा। लगा असफलता की सारी थकान और मन की भारी बुझन अपने आप पिघल गई, आंखों में नमी घुलाई। आपको क्या है?
आपको तो जब घूमने से फुर्सत मिले तो पूछ लीजिए। वह नाराज होकर आटा छानने लगी। मन पुलकने लगा, हजारों प्रश्न मन में घुमड़ने लगे। जब मैं तुमसे नहीं बोलता था तब भी इसी तरह भूखी रहती थी क्या? गला साफ करके इतना ही कहा, लाओ अब दे दो। सुबह अपने कहे हुए शब्दों पर खुद ही गुस्सा आया। अब बासी खाओगे? वह जल्दी मचाती हुई बोली, अभी आधे घंटे में ताज़ा बनाई देती हूँ, और देखो मेरे संदूक में ज़्यादा उलट पुलट मत करना। मैं ऊपर आ गया। कोठरी में उसका संदूक एक और रखा था, खोला और लापरवाही से पत्र डाल दिया। फिर उसकी बात का ध्यान हुआ। मन को रोकते रोकते इच्छा जोर मारने लगी, देखूं तो सही उसके संदूक में रखा क्या क्या है। देखा रेशमी और सूती चार पांच साड़ियाँ, ब्लाउज और कागज के तथा दूसरे डिब्बे डिब्बों में जाने क्या क्या रखा है। कपड़े सचमुच अच्छे किस्म के थे और घर का ऐसा काम करते हुए रोजमर्रा के पहनने के लायक नहीं थे। सबसे अधिक जिस चीज ने मेरा ध्यान खींचा वे थी दो तीन पुस्तकें। माया की वही प्रति अभी भी रखी थी। पुस्तकें उसके किसी संबंधी ने दी थी। महान महान महिलाओं के जीवन चरित्र पर एक पुस्तक और गांधी जी की आत्मकथा, एक नवयुवती के जानने के लायक बातों पर कोई किताब और प्रेमचंद की रंगभूमि। सब पर भेंट के साथ साथ उसके अपने हाथों से भी एक कोने में लिखा था, प्रभा। रंगभूमि के पन्नों में झांकते हुए कागज का एक सिरा दिखाई दिया। खींचकर बाहर निकाला तो देखा किसी का पत्र था। सबसे पहले नीचे भेजने वाले का नाम पड़ा तो चौंक गया। वहां प्रभा का ही नाम था। प्रभा का पत्र वहां क्यों रखा है? कागज खोलकर अच्छी तरह देखा। अक्षरों की बनावट सुस्पष्ट थी, लेकिन पत्र बड़ी जल्दी में लिखा गया था। वर्ष भर में पहली बार मैं अपनी पत्नी के हाथ की लिखाई पढ़ रहा था और वह भी उस पत्र की जो किसी दूसरे के नाम था। गर्व भी महसूस हुआ कि मेरी पत्नी की लिखाई सैकड़ों में अच्छी है, कहीं चोरी पकड़ी ना जाए, इसलिए जल्दी जल्दी पत्र पढ़ने लगा। और वह पत्र जाने कब तक अक्षर अक्षर मेरे मन में गूंजता रहा। लगता था जैसे मैं पढ़कर उसे दोहरा नहीं रहा, बल्कि खुद वही रात के अंधेरे में लेटी लेटी मुझे अपने मन को खोलकर बता रही है। थोड़े दिनों बाद तो मुझे यह विश्वास ही नहीं रहा गया कि सच में मैंने इतना पत्र पढ़ा था। फिर तो ऐसा लगने लगा कि पत्र तो छोटा था, उसे मेरी कल्पनाओं ने खींच तान कर बढ़ा लिया। हाँ, इतना जरूर याद है कि पत्र कई किस्तों में लिखा गया था, क्योंकि लिखाई कई बार टूट टाट कर नहीं हुई। बहुत दिनों बाद पत्र का जो विस्तारपूर्ण रूप मुझे याद रहा वह शायद यह है। प्रिय रमा, जब तुम्हारा पत्र मिला तब मैं अम्मा के पास ही थी और शायद अम्मा के पास जब वापस पहुंचूंगी तभी इसका जवाब तुम्हें मिलेगा। तुम मेरी व्यस्तता को बहाना समझोगी, लेकिन तुम्हें कैसे समझाऊं। आजकल दम मारने की फुर्सत नहीं पा रही हूँ। रोज सुबह शाम पर टालती हूँ, लेकिन समय नहीं मिल पाता। कसम से कहती हूँ, सुबह से शाम तक का कार्यक्रम गिना दूँ। मैं जानती हूँ तुम खूब रूठ रही होगी, खूब बुरा मान रही होगी और सोच ही रही होगी कि जैसे नाराज होकर स्कूल के पीछे वाले अनार के पेड़ के पास मुंह फुलाकर बैठ जाती थी और मैं मनाने चली आती थी, उसी तरह आप भी मनाने आ जाऊंगी। लेकिन मैं कैसे बताऊं तुम्हें रमा मेरी कि मैं नहीं आ सकती, नहीं आ सकती, चाहूँ तो तब भी नहीं आ सकती। काश तुम ही यहाँ आकर स्कूल की सबसे कटखन्नी और शेरनी लड़की को देख लेती। तुम ही तो मुझे सर्कस में नौकरी करने को कहा करती थी। अब मैं अनुभव करती हूँ हूँ कि हमारा चाहना कितना झूठा होता है। हम लोग ना जाने क्या क्या चाहा करते हैं, कोई सीमा होती है हमारे चाहने की। संसार की हर अच्छी चीज को चाहने की स्कूल के दिनों की कल्पना, भावुकता से परे सपने। रमा, उस समय हमें कोई क्यों नहीं रोकता, यह सब झूठ है। किसी भी लड़की की शादी होती और मैं जाकर उसके पति को देखती तो सोचा करती थी कि हिश, मेरा पति ऐसा थोड़े ही होगा, मेरा पति तो प्रोफेसर होगा, कहीं अफसर होगा, किसी बड़ी कंपनी का मैनेजर होगा। हम और वह बस दो ही प्राणी होंगे। ये किलबिल किलबिल सास देवर भाभी भतीजे कुछ नहीं होंगे। खूब लंबी चौड़ी एकदम नए ढंग की कोठी होगी, जहाँ भी कोई फर्नीचर अच्छा लगता उसे अपनी कल्पना की कोठी में सजा लेती। रंग रोगन पॉलिश पर्दे, चारों तरफ सदाबहार मेहंदी की लाइनों में कहीं लॉन लगे होंगे, कहीं टेनिस का बैडमिंटन का कोर्ट होता। तीन चार नौकर सुबह ये मुझे बड़े प्रेम से उठाएंगे, मेरी देर से सोने की आदत को बुरा भला कहेंगे। चाय पीते पीते, हंसते हंसते, अखबार पढ़ते पढ़ते सारा समय निकल जाएगा। इनके दफ्तर जाने के बाद बड़ी मुश्किल से मेरा समय कट पाया करेगा। किसी पड़ोसिन के यहाँ चली जाया करूंगी या उसे बुला लिया करूंगी। फिर शाम को हम रोज किसी सिनेमा या किसी दोस्त के यहाँ जाया करेंगे। ऐसी ही और भी जाने क्या क्या बातें थीं जिनमें डूबी रहती थी। अब तो सब याद भी नहीं आती। लेकिन रमा, कल्पनाएं सच हो जाया करती तो फिर कहना ही क्या होता। हमारी हर हंसी पर भाग्य दांत पीसता है, हम रोते हैं तो वह खिलखिलाता है। वह जानता है कि कठपुतलियों की तरह उछल कूद हम चाहे जितना ले, डोरियां तो उन्हीं के हाथों में हैं। दया माया नहीं जानते। कविता मैं बोल तो बोलूँ तो कहूँगी, उन सभी बचपन के सपनों को दिए आज यथार्थ के विषैले धुएं में घुट घुट कर बुझ गए और तड़फड़ाते धुएं के भयंकर सांप इधर उधर मंडरा रहे हैं। सांपों से पहले भले ही डरा करती हूँ, लेकिन अब रमा जरा डर नहीं लगता। चाहती हूँ कोई मुझे डस ले। नई नई मुसीबतों की सूरतें देखकर अब सिरहन नहीं होती, लगता है हृदय जमकर पत्थर हो गया। और रमा, अगर यह नहीं होता तो बताओ कैसे बची रहती। अब तक या तो विष खा लेती या कुएं में कूद मरती। देखो ना, अपनी ही बातें लिखती जा रही हूँ, यह भी नहीं सोच रही कि तुम ऊब रही होंगी, लेकिन अपना भी मैंने लिखा क्या है। मैं जानती हूँ कि अगर अपना जरा लिखूंगी तो मैं यह पत्र तुम तक नहीं पहुंच पाएगा, इसमें ज़्यादा नहीं लिख सकती। मैं प्रार्थना करती हूँ कि इससे ज़्यादा पूछना भी मत। तुमसे मिलने को, तुमसे मिलकर रोने को, तुम्हारी गोद में लेटकर अपने दिल की सारी बात कह डालने की कितनी तबीयत होती है, कैसे बताऊं। देखो कब समय मिलता है, ईश्वर कब मिलाता है। सदैव तुम्हारी ही प्रभा। पत्र समाप्त हो गया और उसे कितनी देर तक हाथ में लिए खड़ा रहा मुझे नहीं मालूम। पता तब लगा जब अचानक हाथ की पकड़ ढीली हो जाने से वह नीचे गिर पड़ा। चौंक कर उसे यथास्थान रख दिया। संदूक बंद किया तो लगा जैसे किसी जिंदा जीव को मारकर गाड़ रहा हूँ। आंखें भर आईं। प्रभा, मेरी प्रभा, तुम नहीं जानती, यही मेरे सपने भी हैं। यही सब तो मैं भी सोचा करता था। अगर अपने होने वाले पति के बारे में तुम तरह तरह की कल्पनाएं किया करती थी तो क्या मैंने रात रात भर जाकर अपनी नींदें खराब नहीं की अपने भविष्य के लिए? तुम्हारे सपने घुट घुट कर मर गए तो क्या मेरा भविष्य भी क्या गिरकर चकनाचूर नहीं हो गया? लेकिन मैं किसे कोसूं? तुम तो रमा को लिख दोगी, भाग्य को कोसोगी और भीतर ही भीतर घुलोगी, चुप रहोगी। लेकिन मैं यही करूंगा तो कैसे होगा, कैसे होगा?
मगर फिर भी मुझे जाने क्यों लगता है कि मेरी आत्मा पर एक हत्या का पाप लदा है। कातर की तरह पंजे गड़ाए मुझे से कुछ चिपका है। चौखट के सहारे खड़ा खड़ा बड़ी देर तक मैं अपना माथा किवाड़ों पर ठोकता रहा। धीरे धीरे सामने ऊंचे ऊंचे मकानों के पीछे सूरज का बड़ा सा गोला उतरता जा रहा था। शहर का कोलाहल खूब बढ़ गया था और दो चार पतंगे आसमान में मंडरा रही थी। कौवे लाइन बनाकर सूरज की ओर चले जा रहे थे। उस रात मैंने प्रभा से पूछा, अच्छा प्रभा, तुम बताओ तुम क्या चाहती हो? ईमानदारी से बताना, मुझे बहकाने की कोशिश ना करना। मैं आगे भी पढ़ूं या नौकरी कर लूं। और मुझे उस अनजाने व्यक्ति का स्मरण हो आया। प्रभा ने गहरी सांस ली। मैं जो कुछ चाहती हूँ वही सब कैसे हो सकता है? तुम अपनी स्थिति भी तो देखनी होती है। लेकिन मेरे मन से पूछो तो मैं चाहती हूँ कि तुम खूब पढ़ो, कम से कम एमए तो कर लो। फिर मैंने उत्सुकता से अगले विचार जानने चाहे, शायद वह पत्र भी की भाषा दोहराए। फिर क्या, तब कहीं प्रोफेसर हो जाना, कोई अच्छी सी नौकरी कर लेना। लेकिन तब तक घर का क्या होगा? तुम्हें विश्वास है कि एमए पास करने के तक इस चकचक से जिंदा बचा जा सकता है? लेकिन अभी ही तुम्हें कौन सी नौकरी मिल जानी है कि घर वालों के दरिद्र दूर हो जाएंगे? प्रभा बोली। उसका मुंह जलजल आया। और मुझे तो दोष देना मत, मैं जो तुम्हारे जी में आए सो करो। देने की बात नहीं प्रभा, मैं क्या खुद नहीं जानता बिना डिग्री अच्छी नौकरी पाना कितना मुश्किल है। एमए तो मुझे किसी ना किसी हालत में करनी ही है, चाहे नौकरी के साथ साथ कुछ और भी क्यों ना करना पड़े। हाँ, थोड़ा कष्ट जरूर हम लोगों को सहना पड़ेगा। कष्ट को अब कौन सी गलीचों पर बड़े बड़े सुख भोग रहे हैं। तमक कर उसने कहा, थोड़ा और सही। सच प्रभा, मैं सब कर लूंगा, तुम मुझे हिम्मत बंधाती चलो, मैं दुनिया के सब काम कर लूंगा। जिंदगी में बड़ा अकेला रहा हूँ, बड़ा निराशावादी रहा हूँ, कभी किसी ने प्रोत्साहन और प्यार का एक शब्द नहीं बोला। अगर तुम मेरी शक्ति और प्रेरणा बन सको तो मैं अपने और तुम्हारे सारे सपने साकार कर लूंगा। भावुकता के आवेश में मेरी आंखों में आंसू भर आए। मैंने तो कभी भी नहीं सोचा था कि तुम्हारे पैरों की बेड़ी बनकर आऊंगी। जब भी तुम पाओ मैं तुम्हें पीछे घसीट रही हूँ तो निर्मम होकर रास्ते की बाधा की तरह मुझे छोड़कर अपने को अलग कर लेना। मेरी चीख पुकारों पर ध्यान मत देना। बाहर से झांकती चांदनी में उसके गालों पर आंसू की धारियां चमकने लगी। मैंने अब जरा व्यवहारिक होकर कहा, तो प्रभा, हमारा सबसे पहला निश्चय यही है कि इस घर से हम कोई चीज नहीं लेंगे, कोई भी चीज। कल मैं और भी जोर से नौकरी की तलाश करूंगा। धोती मांगी थी, आज अम्मा और बाबूजी की बातें सुनी, छोड़ो ना, वे बेचारे भी क्या करें। प्रभा ने बात डाली। वाह, करे कैसे नहीं, भाभी के लिए कैसे निकल आती है। मुझे गुस्सा आ गया। इसलिए तो ना भाभी के पति के बल पर सारा घर चलता है। लेकिन इस बात को भी तो साफ नहीं कहते, सारे बेटों के प्रति समान भाव की बात फिर क्यों की जाती है। खैर जो हो, हमें तो अब कुछ लेना नहीं है। लेने को अब कौन सा मिल जाता है, मांगने पर तो मिलता नहीं वैसे तो। सच कहूं पर बा, आज मैं बहुत ही निराश हो गया था। अगर तू नहीं होती तो पता नहीं घर आता या नहीं। आवेश में मैंने कहा। उसके सारे शरीर को बाहों में बीछ लिया। मुग्ध मयूरी से उसके खुले नयनों के आकाश में विभोर खुमारी के बादल गिराए और मेरी थकान और निराशाएं प्यार की शीतल फुहारों में हुलसने लगी।